Hello student, welcome back to your channel Bright Side Commerce. आज जो टॉपिक हम डिस्कस करने जा रहे हैं अपना, ये है Macroeconomics का सेकंड चैप्टर के अंदर, जिसमें है some basic concept of macro economics. इसके अंदर मैंने गुड्स को सबसे पहले आपको पता है कि economics के अंदर बहुत सारे गुड्स होते हैं जो डेली लाइफ के, के अंदर यूज किए जाते हैं, एज ए कंज्यूमर के रूप में भी और यानी प्रोड्यूसर के रूप में भी। जैसे मान लो कोई भी शूज़, शर्ट, स्कूल चिल्ड्रन जो भी यूज करता है, पहनने पहनता है, मशीन वगैरह यूज किए जाते हैं टूल्स फर्म के अकॉर्डिंग, है ना। तो ये सभी डिफेंस के अंदर आप लगा सकते हो। तो बहुत सारे गुड्स इसके अंदर आप शामिल किए जाते हैं। लेकिन गुड्स को भी टू टाइप्स में यहाँ डिवाइड कर रखा है, एक तो final goods and intermediate goods और दूसरा है कंज्यूमर एंड कैपिटल गुड्स। तो अपन आज जो वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे final goods and intermediate goods के बारे में। सबसे पहले आता है अपना final goods. तो final goods एज ए हम समझे तो final goods क्या होता है कि लास्ट में जहाँ तक उसे रेडी हो जाए यूज करने के लिए। कहने का मतलब हम जो भी बाहर से गुड्स घर के लिए खरीदते हैं या यूज किया जाता है वो final goods ही कहलाएगा, ठीक है। तो इसमें क्या दे रखा है अपने को, final goods are those goods which have cross the boundary line production. मतलब कि बाउंड्री लाइन का यहाँ पे मतलब बोला गया है कि जो भी जो भी कंपनी के द्वारा, जो भी बिजनेस के द्वारा, जो भी मशीन के द्वारा जो प्रोडक्शन बनकर रेडी हो गया, जो बाउंड्री लाइन को उसने क्रॉस कर ली, मतलब कि पैकिंग वगैरह होके वो ready for use their final user. Final user यानी जो उसके पास भी लास्ट में जाएगा, जो यूज करना चाहता है, उसे अपन बोलते हैं final goods. लेकिन यहाँ पे एक क्वेश्चन अराइज होता है कि अगर final यूज़र कौन कहलाएगा। मैं यूज़र्स की बात कर रहा हूँ कंज्यूमर और प्रोड्यूसर में से। तो final goods के कंज्यूमर और प्रोड्यूसर कैसे कहलाएंगे, तो मैंने दो यहाँ पे डिफाइन कर रखे हैं। तो सब final consumer goods, as a मैं कंज्यूमर गुड्स की बात कर रहा हूँ, कंज्यूमर की, कि भाई जो भी गुड्स यूज करते हैं उसके बेसिस पे। Finally purchase by the consumer, मैं अगर कंज्यूमर कोई भी गुड्स परचेज करता है, यानी कि जो भी गुड्स कंज्यूमर परचेज करता है अपनी वांट्स को, अपनी इच्छा को पूरा करने के लिए गुड्स का इस्तेमाल करता है, तो वो कहलाएगा final कंज्यूमर गुड्स। लेकिन प्रोड्यूसर गुड्स की मैं बात करूँ, final प्रोड्यूसर, प्रोड्यूसर यानी जो भी प्रोडक्शन करने वाले होते हैं उसे प्रोड्यूसर बोलते हैं। तो वो गुड्स कौन से होते हैं, जैसे किसी भी कंपनी के द्वारा जो भी टूल मशीन वगैरह बनाई जाती हैं उसके बेसिस पे अगर वो परचेज करे प्रोड्यूसर, प्रोड्यूसर जैसे मशीनरी जो भी चलाने वाला होता है वो उसे यूज कर लेता है कोई भी गुड्स को, generally use as a fix asset, वो फिक्स एसेट ही यूज करता है, तो उसे अपन बोलते हैं final प्रोड्यूसर गुड्स। जैसे मान लो कि कंज्यूमर खरीदता है कोई भी बर्गर पिज़्ज़ा जो भी खरीदता है वो कंज्यूमर यूज करता है, खुद अपने कंज्यूम करता है अपनी वांट्स को सेटिस्फाई करने के लिए। वहीं अगर कोई भी ट्रैक्टर, हार्वेस्टर, मशीनरी वगैरह रेडी होते हैं प्रोड्यूसर के लिए final यूजर तक, यानी वो यूज करता है, तो वो प्रोड्यूसर गुड्स कहलाएंगी।
ठीक है, यहाँ डिफरेंस आपका क्लियर हो गया होगा। यहाँ पे एक टॉपिक और ऐड करना है अपने को एक्सपेंडिचर के बारे में। एक्सपेंडिचर यानी कि, कि जब भी एक्सपेंडिचर किया जाता है, एक्सपेंडिचर final कंज्यूमर goods हो या हाउस होल्ड के द्वारा, उसे अपन कंजप्शन एक्सपेंडिचर बोलेंगे। ठीक है, प्रोड्यूसर भी कर सकता है, कंज्यूमर भी कर सकता है, उन दोनों के सम को हम बोल कंजप्शन एक्सपेंडिचर। ठीक है, तो इसके बाद में अपन डिस्कस करते हैं नेक्स्ट टॉपिक का, अपना Intermediate goods का। Intermediate goods, अब Intermediate goods क्या होता है? देखो final goods तो लास्ट तक हम यूज कर रहे हैं, लेकिन Intermediate goods final goods को बनाने में सबसे बड़ा हेल्प जो होती है, जिस गुड्स का यूज किया जाता है, जिस प्रोडक्ट को बनाने में यूज किया जाता है, उसे अपन बोलते हैं Intermediate goods के बारे में। तो Intermediate goods कौन से होते हैं? Intermediate goods goods are those goods which are within the boundary line of production and not ready for their final user. कहने का मतलब क्या हुआ, जो final goods था ना उससे बिल्कुल अपोजिट है। ठीक है, वो बाउंड्री लाइन को क्रॉस भी कर रहा था, प्रोडक्शन रेडी भी हो गया था, लेकिन ये अभी प्रोसेस में है, प्रोडक्शन नहीं हुआ है, यानी कि उसको Final यूजर उसे यूज नहीं कर सकता, उसके लायक नहीं है अभी गुड्स ये। दूसरा अपन तरीके से बोल सकते हैं ऐसे intermediate goods item that we use to create another product, और ऐसे गुड्स को भी शामिल किया जाता है जिन गुड्स को अपन फर्दर रीसेल या उस गुड्स से अपन और गुड्स बना सकते हैं, आइटम्स बना सकते हैं। तो इसके अंदर अपन बोलते हैं Intermediate goods को शामिल किया जाता है। जैसे एग्जाम्पल लो कि आ, कोई भी कंपनी एक क्लोथ्स वगैरह या शर्ट्स वगैरह परचेज करती है किसी भी कंपनी से, तो अगर वो परचेज करती है फर्दर रीसेल करने के लिए, तो रीसेल का पर्पज़ आते ही वो क्या बन जाएगा, Intermediate goods बन जाएगा। ठीक है, यानी कि वो एक रॉ मटेरियल का भी यूज कर सकता है। ठीक है, रॉ मटेरियल का यूज, यूज करके और कोई भी गुड्स, नया गुड्स वो बनाता है, किसी भी रॉ मटेरियल को खरीद कर और वो नया गुड्स बनाते हैं। यानी कि आपने पचास रुपए की कोई भी लकड़ी खरीदी, उसे नया प्रोडक्ट आपने बना के उसे दो सौ रुपये में बेच दिया, तो यानी कि एक पचास रुपये की जो लकड़ी खरीदी वो आपका Intermediate goods कहलाएगा। ठीक है, यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा, बिल्कुल इससे final goods से बिल्कुल अपोजिट है। और इसके अगर और भी एग्जाम्पल लेना चाहो Final और Intermediate goods के, मान लो शुगर लेते हैं अपन, चीनी वगैरह का यूज़ किया जाता है, वो एज ए रॉ मटेरियल में जब यूज करते हैं बिस्किट बनाने के लिए, तो वो क्या कहलाएगा, एक Intermediate goods. यानी कि बिस्कुट बनाने के लिए आपने शुगर का यूज किया तो शुगर आपके लिए क्या कहलाएगी, वो Intermediate goods कहलाएगी। और लेकिन जब शुगर डायरेक्ट यूज की जाए हाउस होल्ड पर्पज़ के लिए, मतलब कि चाय वगैरह ऐसे बनाने के लिए, तो एक तरीके से वो क्या बोली जाएगी, final goods के अंदर शामिल हो जाएगी। ठीक है, वो final goods बन जाएगी। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया। चलो एक डिफरेंस इसमें और देख लेते हैं, डिफरेंस आपको और भी क्लियर हो जाएगा। डिफरेंस इसमें है final goods का, Intermediate goods का। तो final goods क्या होते हैं, वही जो Final कंजप्शन के लिए रेडी होते हैं, use for the final consumption. और Intermediate goods, इसमें नोट लगा के बोल दो कि not use of the final consumption.
ठीक है, दूसरा इसमें डिफरेंस बनता है ready for use by their final user, मतलब कि बाय Final यूज़र के द्वारा इसे यूज किया जाता है, वो रेडी है, उसको यूज कर सकता है उस प्रोडक्ट को, और ये कभी यूज नहीं होता, मतलब कि अभी प्रोसेस में है, अभी Final यूज़र इसे यूज नहीं कर सकता। दे आर फिनिश goods, इसे अपन बोलते हैं फिनिश goods भी बोलते हैं Final goods को, और Intermediate goods को अनफिनिश goods बोलते हैं। Final goods की जो भी वैल्यू होगी, जितनी भी काउंटेबल वैल्यू होगी, वो उसे जीडीपी में काउंट करेंगे। यानी जीडीपी का जब भी वैल्यू एडिशन की जाती है, वैल्यू निकाली जाती है, तो जीडीपी के अंदर Final goods को शामिल करते हैं और वहीं इसे Intermediate goods को Final goods के अंदर शामिल नहीं करते हैं। इसका एग्जाम्पल जो मैंने पहले भी लिया था, बिस्किट का एग्जाम्पल लिया, बिस्किट आर Final goods कहलाएगा। और यहाँ पे क्यों Final goods, क्योंकि अपन उसका यूज कर रहे हैं, और वहीं बिस्किट बनाने में जो प्रोडक्ट यूज हुआ है, यानी कि फ्लोर, मिल्क, शुगर वगैरह यूज हुई, वो Intermediate goods कहलाएगी। ठीक है, यहाँ तक आपका क्लियर हो गया होगा Final goods का डिफरेंस, Intermediate goods क्या होता है और Final goods क्या होता है। फिर भी अगर कोई भी इसमें डाउट है आपको रिलेटेड तो please comment के सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। और दूसरा, आगे अपन नया टॉपिक लेके आएंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Please like, share, subscribe और कमेंट ज़रूर करना। Thank you.